नमस्कार दर्शक मित्रों, आज के वीडियो में हम चर्चा करेंगे ICICI prudential mutual fund के एक नए एनएफओ के बारे में, जिसका नाम है ICICI Prudential Nasdaq 100 index fund. दोस्तों, अगले वीक से ये एनएफओ ओपन हो रहा है और यूएस की 100 बेहतरीन कंपनियों में एक साथ निवेश करने की अपॉर्चुनिटी ये एनएफओ आपको प्रोवाइड करेगा। तो दोस्तों, आज के वीडियो में हम जानकारी प्राप्त करेंगे इस एनएफओ के बारे में, NASDAQ 100 Index क्या है उसके बारे में वीडियो में डिटेल में समझने की कोशिश करेंगे, कौन-कौन सी कंपनियां NASDAQ 100 Index के अंदर आती है, कौन-कौन से सेक्टर में कैसा एलोकेशन है उसके बारे में डिटेल में चर्चा करेंगे। इस इंडेक्स के पास परफॉर्मेंस के बारे में भी वीडियो में डिटेल में जानकारी प्राप्त करेंगे, क्यों आपको इस एनएफओ में निवेश करना चाहिए उसके बारे में भी हम वीडियो में डिटेल में चर्चा करेंगे। और दोस्तों, वीडियो के अंत में इस एनएफओ के बारे में भी हम डिटेल में जानकारी प्राप्त करेंगे। तो आप सभी से अनुरोध रहेगा वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा और अपने मित्रों के साथ, परिवारजनों के साथ आप इस वीडियो को और Investmentmantra चैनल को शेयर करना मत भूलिएगा। दोस्तों, सबसे पहले जानकारी प्राप्त करते हैं क्यों आपको ग्लोबल मार्केट में अपना एक्सपोजर रखना चाहिए। दोस्तों, डोमेस्टिक मार्केट में कई बेहतरीन कंपनियां हैं, बट कई ऐसे जो बड़ी थीम है जहां पे आप डोमेस्टिक मार्केट में निवेश करके पार्टिसिपेट नहीं कर सकते हैं, जैसे कि क्लाउड कंप्यूटिंग। दोस्तों, क्लाउड कंप्यूटिंग अगर आप देखें, कई इनोवेटिव कंपनियां हैं यूएस के मार्केट में जो इस सेगमेंट में काम करती है और यूएस के मार्केट में निवेश करके आप क्लाउड कंपनी जैसी बड़ी थीम में पार्टिसिपेट कर सकते हैं। सिमिलर पे डिजिटल प्लेटफॉर्म भी कई सारी ऐसी कंपनियां हैं वहां पे जो डिजिटल प्लेटफॉर्म बेस्ड कंपनियां हैं। ई कॉमर्स, अमेजॉन जैसी बड़ी दिग्गज कंपनियां ई कॉमर्स में काम करती है, तो ये भी एक बहुत बड़ी थीम है जिसमें आप अगर आप देखें यूएस के मार्केट में निवेश करके पार्टिसिपेट करते हैं। डोमेस्टिक मार्केट में ये अपॉर्चुनिटी अवेलेबल नहीं है। कैशलेस इकोनॉमी, दोस्तों हम गूगल पे यूज करते हैं, क्रेडिट कार्ड यूज करते हैं। गूगल पे अल्फाबेट का सब्सिडी कंपनी है। उसके साथ साथ क्रेडिट कार्ड अगर आप देखें मास्टर या वीजा कार्ड अगर आप यूज कर रहे हैं तो वो भी यूएस बेस्ड कंपनियां हैं, तो ये भी बड़ी थीम है। और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, दोस्तों एआई भी एक बहुत ही बड़ी ग्लोबल थीम है जहां पे कई इनोवेटिव कंपनियां काम कर रही है, बट डोमेस्टिक मार्केट में कोई ऐसी बड़ी कंपनी नहीं है जो एआई में बड़े स्तर पे काम कर रही हो। ड्राइवरलेस कार, टेस्ला जैसी कंपनी इस सेगमेंट में बहुत बड़ा अपना स्पेंडिंग भी कर रही है, तो ये भी एक बड़ी थीम है जिसमें आप डोमेस्टिक मार्केट में पार्टिसिपेट नहीं करते हैं, कर सकते हैं। तो ग्लोबल मार्केट में निवेश करके आप इन सारी ग्लोबल थीम में पार्टिसिपेट कर सकते हैं। दोस्तों, इसके साथ साथ अगर आप देखें यूएस के मार्केट में आपको क्यों निवेश करना चाहिए उसके बारे में जानकारी प्राप्त करते हैं, तो कई सारी जानी मानी टॉप ब्रांड है जैसे कि फेसबुक, गूगल, इसके बाद ट्विटर, टेस्ला, नेटफ्लिक्स, एनवीडिया। दोस्तों ये जानी मानी ब्रांड है अपने सेगमेंट की और ये सारी ब्रांड यूएस बिलोंग करती है।
यूएस एक डेवलप मार्केट है, मैच्योर मार्केट है, कई दिग्गज कंपनियां वहां पे काम करती है जो ग्लोबल मोनोपोली रखती है अपने सेगमेंट की। गूगल के पास, माइक्रोसॉफ्ट के पास, इंटेल के पास अपने सेगमेंट में एक मोनोपोली जैसा बिजनेस बन चुका है। इसके साथ साथ यूएस के मार्केट में निवेश करके आपको डाइवर्सिफिकेशन भी मिल जाएगा। इंडियन मार्केट के सामने अगर आप अपने पोर्टफोलियो में 10-20% यूएस के मार्केट में भी एक्सपोजर लेंगे तो आपके पोर्टफोलियो में एक अच्छा खासा आपको इक्विटी में डाइवर्सिफिकेशन मिल जाए, मिल जाएगा जियोग्राफी लेवल पे। और अगर आप देखें यूएस की जीडीपी भी बहुत बड़ी है और यहाँ से भी उनकी जीडीपी कंटिन्यूसली स्टेबल रेट पे ग्रो करती रहेगी। दोस्तों इसके साथ साथ एक बड़ा एडवांटेज है ग्लोबल मार्केट में निवेश करने का, वो है करेंसी हेजिंग। 1997 में एक यूएसडी का प्राइस था एक रुपए का, और पिछले तकरीबन अगर आप देखें 1997 से अब तक 75 सालों के अंदर भारत का रुपया यूएस डॉलर के सामने बड़े स्तर पर डिप्रिशिएट हुआ है। तो यूएस के मार्केट में अगर आप निवेश करते 1997 में एक लाख रुपए का, तो एक लाख यूएसडी आपको मिलते, जिसकी आज की डेट में वैल्यू बनती है सेवेंटी थ्री लाख, सेवेंटी फोर लाख रुपीस। और यहाँ से भी आपको यूएस का मार्केट एक करेंसी हेजिंग भी प्रोवाइड कर सकता है। वहाँ के जो इक्विटी में आप निवेश करेंगे तो वहाँ पे आपको ऑटोमेटिकली करेंसी हेजिंग का भी बेनिफिट मिल सकता है। अगर हमारा रुपया यहाँ से भी डिप्रिशिएट होता है तो उसका बेनिफिट भी आपको आपके फंड में देखने को मिल सकता है 10-15 सालों के बाद। दोस्तों यूएस का जो मार्केट है वो तकरीबन 60% ग्लोबल लिस्टेड मार्केट कैप को रिप्रेजेंट करता है। तो एक बहुत ही बड़ी इकोनॉमी है इनकी लिस्टेड स्पेस में और एक डेवलप्ड इकोनॉमी है। NASDAQ 100 जो ये इनका इंडेक्स है जिसके बारे में आज के वीडियो में हम चर्चा कर रहे हैं, उसका करंटली मार्केट कैप 18,500 यूएसडी बिलियन का है, जिसके सामने जो हमारा निफ्टी 50 है उसका मार्केट कैप करंटली अठारह सौ बावन यूएसडी बिलियन का है। तो निफ्टी से ये तकरीबन 10 गुना बड़ा इंडेक्स है। तो एक बहुत बड़े इंडेक्स में आपको इस NFO के माध्यम से निवेश करने की अपॉर्चुनिटी मिलती है। तो दोस्तों ICICI Prudential Nasdaq 100 index fund, दोस्तों ये NASDAQ 100 Index में निवेश करेगा और ये एक पैसिव फंड रहेगा। NASDAQ 100 Index एक नॉन फाइनेंशियल इंडेक्स है। ज्यादातर इस इंडेक्स में टेक्नोलॉजी बेस्ड कंपनियां हैं और लंबे अवधि में ये इंडेक्स यहां से भी आपको बेहतरीन ग्रोथ बना के दे सकता है। कुछ बेसिक फीचर इस इंडेक्स के बारे में हम जानकारी प्राप्त करते हैं। तो दोस्तों इस इंडेक्स में अगर आप देखिए ग्लोबली लीडिंग कंपनियां हैं अपने सेगमेंट की और भारत के मार्केट के साथ इस इंडेक्स का बहुत ही कम कोरिलेशन है। तो अगर हमारा मार्केट अंडर परफॉर्म भी करता है तो NASDAQ 100 आउट परफॉर्म भी कर सकता है, तो आपके पोर्टफोलियो में बैलेंस भी ये इंडेक्स बना के दे सकता है।
तकरीबन 44% इस इंडेक्स में टेक्नोलॉजी कंपनियां हैं, जानी मानी टेक्नोलॉजी बेस्ड कंपनियां इस इंडेक्स के अंदर है। एक टेक्नोलॉजी हैवी इंडेक्स है और पिछले तकरीबन 14 सालों के अंदर 900% रिटर्न इस इंडेक्स ने बना के दिया है। तो एक बहुत ही बेहतरीन आउट परफॉर्मिंग इंडेक्स रहा है और आने वाले समय के अंदर भी ये इंडेक्स बेहतरीन ग्रोथ दिखाने का पोटेंशियल रखता है। तकरीबन 18 ट्रिलियन यूएसडी डॉलर के साइज का ये इंडेक्स है और एक बहुत ही बड़े मार्केट को रिप्रेजेंट करता है। दोस्तों कई जानी मानी ग्लोबल ब्रांड इस इंडेक्स के अंदर आती है। एप्पल, इसको तो आप जानते ही होंगे, उसके बाद माइक्रोसॉफ्ट। दोस्तों माइक्रोसॉफ्ट ग्लोबली ओएस में मार्केट लीडरशिप रखता है। उसके बाद अमेजॉन ई कॉमर्स के जानी मानी कंपनी है और दूसरे भी कई सारे वर्टिकल है अमेजॉन के, अल्फाबेट आईएनसी। दोस्तों यूट्यूब, गूगल और एंड्रॉयड जैसी अलग अलग कंपनियां अल्फाबेट आईएनसी के अंतर्गत आती है। फेसबुक और नेटफ्लिक्स भी जानी मानी कंपनियां हैं। फेसबुक के अंदर फेसबुक, व्हाट्सअप और इंस्टाग्राम जैसे बिजनेस आते हैं। टेस्ला भी जानी मानी चर्चित कंपनी है। पेप्सिको, स्टारबक्स जैसी कंपनियां भी इस इंडेक्स में आती है। तो जानी मानी ग्लोबल जायंट इस, इस इंडेक्स के अंदर है और इस इंडेक्स में निवेश करके आप इन सारी कंपनियों में इनडायरेक्टली निवेश कर सकते हैं। पोर्टफोलियो के बारे में चर्चा करें तो एप्पल में तकरीबन साढ़े ग्यारह परसेंट का एलोकेशन है, माइक्रोसॉफ्ट में 10, अमेजोन में 7.6, अल्फाबेट के क्लास सी शेयर में तकरीबन 4.18 का एलोकेशन है, फेसबुक में 4, टेस्ला में 3.8, अल्फाबेट के क्लास ए शेयर में तकरीबन 3.8 का एलोकेशन है। एनवीडिया ये एक चिप बनाने वाली अगर आप देखें कंपनी है, इसमें भी 3.8 का एलोकेशन है। पेपल ये अगर आप देखें अलग अलग प्रकार के क्रेडिट कार्ड में काम करती है, ऑनलाइन पेमेंट में भी इनका बड़ा बिजनेस है, इसमें भी 2.3 का एलोकेशन है और अडोबे में 2 प्लस का एलोकेशन इस इंडेक्स में दिया गया है। सेक्टर वाइज चर्चा करें तो इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी आईटी में 44 प्लस का एलोकेशन है, उसके बाद कम्युनिकेशन सर्विस में 29 प्लस का एलोकेशन है, कंज्यूमर डिस्क्रिशनरी में तकरीबन 15 प्लस का एलोकेशन है, कंज्यूमर सर्विस में 3 और इंडस्ट्रियल में 2 प्लस का एलोकेशन इस इंडेक्स के अंदर है। तो एक डाइवर्सिफाइड इंडेक्स है, टेक्नोलॉजी हैवी इंडेक्स है। पिछले परफॉर्मेंस के बारे में जानकारी प्राप्त करते हैं NASDAQ 100 INDEX के। तो पिछले तकरीबन 6 सालों में ये इंडेक्स 35 प्लस के सी ए जी आर से ग्रो किया है। 1 लाख का किसी ने निवेश किया होता इंडेक्स के अंदर तो उसकी आज के डेट में वैल्यू बनती है 4,26,700 रुपये, जिसके सामने निफ्टी में अगर आप देखिए 2,31,000 रुपये का ग्रोथ आया है। और जो बड़ा इंडेक्स है एस एन पी 500, उसमें भी अगर आप देखिए बड़ी ग्रोथ नहीं है, उसका भी अगर आप देखें 2,83,000 का वैल्यू हुआ है 1 लाख का। तो निफ्टी 50 और एस एन पी 500 को भी इस इंडेक्स ने आउट परफॉर्म किया है। बहुत ही बेहतरीन सी ए जी आर ग्रोथ इसने पास में भी दिखाया और यहाँ से भी आप एस आई पी के माध्यम से भी इस इंडेक्स में लंबे अवधि के लिए निवेश कर सकते हैं और अपने पोर्टफोलियो में एक अच्छा खासा अल्फा भी ये इंडेक्स आपको बना के दे सकता है।
कैलेंडर ईयर परफॉर्मेंस के बारे में जानकारी प्राप्त करते हैं। 2010 में निफ्टी 50 ने आउट परफॉर्म किया था। उसके बाद अगर आप देखें 2011 में हमारा मार्केट 23% गिरा था, जिसके सामने NASDAQ 100 Index 22% बढ़ा था। तकरीबन 44% इसने अल्फा बना कर दिया था 2011 के अंदर। 2012 में निफ्टी ने आउट परफॉर्म किया। उसके बाद फिर से 2013 में भारत का मार्केट सिर्फ 8% रिटर्न बना कर दिया था, उसके सामने NASDAQ 100 ने 54% का रिटर्न बना कर दिया था। उसके बाद 2015 में भी अगर आप देखें भारत का मार्केट माइनस तीन प्रतिशत गया था और इस इंडेक्स ने कैलेंडर ईयर में 15% का रिटर्न बना कर दिया था। उसके बाद 2018 में भी भारत का मार्केट 4% बढ़ा और ये इंडेक्स तकरीबन 9% बढ़ा। रिसेंटली जब कोविड क्राइसिस हुआ था पिछले साल, तब भारत का मार्केट 16% बढ़ा था एफ वाई ट्वेंटी वन में 2020 में, और इस इंडेक्स ने 52% रिटर्न बना कर दिया था। तो पिछले तकरीबन अगर आप देखें 10 कैलेंडर ईयर में से 6 बार इस इंडेक्स ने निफ्टी 50 को आउट परफॉर्म किया है और यहां से भी ये इंडेक्स आपको एक बेहतरीन अल्फा बना के दे सकता है। तो दोस्तों अब क्यों ICICI Prudential Nasdaq 100 Index में आपको निवेश करना चाहिए? तो आपको डाइवर्सिफिकेशन प्रोवाइड करेगा आपके पोर्टफोलियो के अंदर। अगर आप सिर्फ भारत के मार्केट में निवेश करते हैं तो आपको यूएस के मार्केट में एक्सपोजर ये इंडेक्स प्रोवाइड करता है। ग्लोबल जायंट कंपनियां इस इंडेक्स के अंदर आती है तो एक बेहतरीन आपको पोर्टफोलियो मिलेगा। और अगर आप देखें पिछले तकरीबन 20 सालों का इस इंडेक्स का बेहतरीन ट्रैक रिकॉर्ड भी है और बिग टेक कंपनी में आपको ये इंडेक्स एक्सपोजर प्रोवाइड करता है। रूपी हेजिंग भी आपको प्रोवाइड करेगा, अगर रूपी का डिप्रिसिएशन यहाँ से भी होता है तो वो भी आपको बेनिफिट मिलेगा। इसके साथ साथ अगर आप देखिए डायरेक्टली ये अलग अलग इंडेक्स कॉन्स्टिट्यूट में निवेश करेगा। पैसिव फंड है तो एक्सपेंस रेशियो भी थोड़ा कम रहेगा और आपके पोर्टफोलियो में एक ग्लोबल डाइवर्सिफिकेशन ये इंडेक्स प्रोवाइड करेगा। और कई सारी कंपनियां अगर आप देखें जानी मानी कंपनियां हैं, इन कंपनी के प्रोडक्ट या सर्विस आप डेली लाइफ में यूज़ भी करते हैं तो इनमें आपको निवेश भी करना चाहिए और ये निवेश के लिए अपॉर्चुनिटी आपको ICICI Prudential Nasdaq 100 index fund provide करता है। तो NFO के बारे में जानकारी प्राप्त करते हैं तो 27 सितंबर से ये NFO ओपन हो रहा है और 11 अक्टूबर तक ये NFO ओपन रहेगा। प्रियांक खंडेलवाल इनके फंड मैनेजर रहेंगे। मिनिमम एप्लीकेशन अमाउंट आपका हज़ार रुपये का रहेगा। आप इसमें एसआईपी भी कर सकते हैं पाँच सौ रुपये से। कोई भी एग्जिट लोड नहीं है इस इंडेक्स में और बेंचमार्क रहेगा NASDAQ 100 Index TRI। तो दोस्तों एक बहुत ही बेहतरीन फंड है अपने पोर्टफोलियो में, अगर आपको डाइवर्सिफिकेशन लाना है ग्लोबल मार्केट का तो इसमें आप निवेश कर सकते हैं। अगर आपको इस फंड में निवेश करना है दोस्तों तो आप हमें दिए गए नंबर पे कॉल कर सकते हैं, मैसेज कर सकते हैं या व्हाट्सएप भी कर सकते हैं। आपके फाइनेंशियल गोल के हिसाब से आप हमारे साथ अलग अलग प्रकार के बेहतरीन Mutual Fund में निवेश कर सकते हैं। दिए गए नंबर पे आप हमें ज़रूर संपर्क कीजिएगा।
दोस्तों, आप सभी से अनुरोध रहेगा कि आप इस वीडियो को अपने मित्रों के साथ, परिवारजनों के साथ शेयर जरूर कीजिएगा। वीडियो को एक लाइक दीजिए, वीडियो को शेयर कीजिए और दोस्तों अगर आपने अब तक Investmentmantra चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को दबाइए ताकि जब भी हमारा नया वीडियो आए आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। Thank you for watching.